कि अलो दोस्तों यह मैं आज आपके लिए सोक्स का नए डिजैन लेकर आई हूं यह सोक्स मैंने चार और पांच नंबर के लिए बनाई हुई है इसमें मैंने 55 फंदे लगाए हुए हैं यह मैं आपको बना के दिखाती हूं कि कैसे बनाना है यह मैंने 55 फंदे लगा के रखे हुए हैं अब मैं इसमें यह पहली जो है मैं पहली रूम है सीदी बना के बताऊंगे यह सारे पंदे मैंने ऐसे नीचे की तरफ बनाने हैं नीचे लगा गीचे की बनाने होड़ी कृए हैं devenir कब tai अइन का अ मैंने की इस में शाव च्जेख एव हैं है कि ऎर फ्यां नीचा कि ओ officers मैंने हो रूम के यह सिद्व Europas रूप के रूमियर फ्यां ऐसा आम एनार के इंव व्यासे टाधरिव इंडिम को की इंवली आइन ने जो बना के कंप्लीट कर दिये अब मैंने दूसरी लाइन में भी ऐसे मैंने सीधी-सीधी लाइनें बनाने हैं आइसे नीचे की तरफी हमारी दूसरी लाइन है ऐसे हमने पूरी टेंड लाइनें बनानी हैं वह सारी टेंड लाइन जो हमने सीधी की तरफी बनाने हैं अपर यासी टेंड लाइन आगे एक दो तीन चार पांच पूर जो है इस तरफ आजाएंगे हमारी यह हमारी पूरी टेंड लाइने हो जाएंगी अपर यह बना के दिखाते हूं टेंड लाइने ऐसे सीधी तोन अतरफ हमने ऐसे सीधी बनाने हैं यह महारी टन रूर्ज Woo Node कंपलेट होगे अब हमारा यह झो है यह वाइड कर से ऑच जो है हमे इसाइड करें और विassi हुआ बेच कुछ नहीं हमनें अभ और यह धागा लगाना है कि surplus में फ филь दूसरा जो पर नहीं है ऐसे दो हे दो है स्वेट कर लेकर थ्ती स्लेट में कर ले जदे को क्षीद घ्मर्ण आधी बना की है और फंद स्लेट तो है की वी हमार वी है penser 27 अब है ॉर बीच में हमारा है सिजल डिजाइन देना इसमें हमारा आप एसए सीधा भनाने यह ऐसी फंदा बना लिया फिर ये फंदा चोड़ना नहीं फिर ये इसी में बापस डालके फिर इसको ऐसे बना लिया और ये चोड़ना नहीं पिछी के ऐसे हमने इसमें साथ फंदे ऐसे बनाने है ये एक हो गया ये दूसरा ऐसे बनाया और फिर इसी को इसमें डालके फिर ऐसे बना आि दू धंद点 हुड हमारे यक तीसे इसे ही में डालके और फिर इसको भी cambiar इसे बना यह हमारे हैं तीन बढ़ कि रित चौता मसलशन हैं इसे बनाना यहां कि पर फिर इसको ऐसे भी बना यह प्र इसी में डालके यह फटंदा बनायगा और फिर इसको फिर से ऐसे यह पर बना लएयाAP आतुक Ci पंदे के रवक में अतेसे बनाने के वाद Oh Say है बहाँ ब्ना लिया यह मारे साथ न यूद्र आँए में कपने लिए यह oxe मळूद को छोड़ दिया है मारे साथ फंदे बने करें में इसна क आटोरे कार्ट नूँ हम फंद होगे और फिर हमने आगे जीफ के हुआ हम आ रहीं सिर्बुमा पर दूसरे बना लिया तो छेयर दो बना लिया पिर एक सलिप लिया तो अट भी तर रहीं टुट नहिंक राएँ तक आपको बना के दिखा तीब हाँ हमारी त stri french, लाइग में कुछ गाला हें फिर्ट ट केसम साय में tengo लाइंग आप आप वमस MIL इस सेखेंडन के उल ठाकंद इस डालना है यह पैंज़ डालना है यह बैट सेखेंड है यह यहाँ सीजिंदे अलान्र ट हाया है फिर आhead आपर लेका तर्फ रससलिप की ववा गंदा ळें गंदा अससी प्राइब लिया है फंद जो इसे सीड़ा बना लिया यह हमने जो है 27 फंदे जो साइड के थे गों आपना लिये फिर आगे के फंदे यह जु है वाइट कलर के यह सारे हमने ऐसे बनाने नीची की तरफ बनाने यह से अचे आपन दे थे यह सारे एक एकर के से नीची की तरफ पुनाने है अब हमारे जो बीच में फंदे बढ़ रहे हैं तर और यह जो हमारा वाइट कलर का फंदा है यह भी हमने ऐसे सीधा ना लिया फिर अमने यह जो दागा ऊपर किया और फिर यह फंदा जो ने ऐसे स्लिप किया फिर दागा नीचे फिर फंदा सीधे बनाया फिर दागा ऊपर फिर फंदा स्लिप किया फिर दागा नीचे फिर फंदा सीधा बनाया यह सारी लाइन हमने आगे तक ऐसे बनानी है यह हमारी अब लाइन जो कंप्लेट हो गई यह हमारे डीजाइन जो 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 लाइन के बनेगा यह फर्स्ट और सेकंड लाइन में हमारा राइट कलर से डीजाइन बनेगा अब अगली लाइन में फिर मैंने इदर जो है यह ब्रेड कलर का दागा चलाना है इसमें उमारा कोई डीजाइन नी बनेगा इस कलर से सारी रोगे द्विशुए हमने सीधी सीधी बनानी अँरे हैं यह दो फंदे यह तक बना ली हैं आगे के जो हमारा डीजाइन डेल खूए हैं यह भी हमने ऐसे सीधे बनाने है है इसमें भी कुछ नहीं करना ऐसे अगे तक सीदे बनाते जाना है I am in Me यह सारी आसे लेन कम नेहां अग्धिंड करनी है all Tim और फिर दूसरी साइड में हमने भी सारी इसी उल्ती लाइन बनाने हैं और दीजिस तरफ हमने उल्टी लाइन बनाने है इस में आपको बना के दिखाती है यह हमारी अब उल्टी लाइन भी कम्प्लीट होने वाली है कि हमने पहले दो लाइन जो है हमने डिजैन के उनाई फिर दो लाइने हमने ऐसे सीधी एक सीधी और एक उल्टी रेड गलर की दो लाइने बनाई पर फिर से हमने जो डिजैन है वाइट कलर का वह पहले पहले फंदः विशायक बना ले ना है कि दूसरा फंदा हमने ऐसे सलिप किया फीर अगला फंदा वने ऐसे बना लिया फिर आगय का अग्यक अग्यक अग्यक्यक को यईन कल लिए अब जो हमारा ये इधर फंते बड़े हुए थे तो फिर हमने ये फंते जो हैं साइडों में ब्राबर ब्राबर कर लेने हैं और बीच मारा एक फंता बचेगा उसमें हमने ऐसे डिजाइन डालने हैं तो हमारे ये जो फंते है ये बीच वाला फंता जो हमारा इसमें हमारा डिजाइन डालेगा इधर नीचे हमारा जो है जाएं मैं और मारा साइड्ला को यह सुछ आ वाइट कलर कर रहा है तो इससे हम और ऑमारा यह कीरे रहता 2000 पिंदि को पार 50 बना है महें 40 इसके वाड़ों 90 पिंदी जांने 9 न भीक乾़ के हमारों 11 मीर्च सकने यह सथे इसकि इसक्षेड आद क यह वर जी पकी होग आता अब एगर लाष्नु दू wanna लीए अ पिर आगे ये फंद हम अरे रेड कोलर काया सलिप ने कहीं तो मैं ही ऐसे करणा है तो पिर आगे ये बना लें लो मैं यह जैसे पीछे बनाया है आगर से एक पंद बनाना एक सलिप कर ना अ यह सारी है रहने सी कंप्लेट करणे कि यह हमारी आप जो लाइन कम्प्लेट ओग अब टी साइड में आब कि कि हमारी दूसरी लाइन में फिर डीजाइन दे लेगा यह फंद जो हमने शीधा बनाया फिर धागा जो ऊपर किया फिर है ब्ली दॉस्प किया हुआ एसे पंदा स्लीप गगा निची दिर पंदा सिवनया यह सारी लाइना के तक verbessंगे इसे गनानी है यह हमारा अब उल्टी साइड में हमारा डीजाइन जो कंप्लीट हो गया में आब और टीजाइन ढलता जाएगा अब फिर मैंने उपर एक सीधी और एक उब्ठी लैंजने रट कलर की बनानी है यह हमने अब पॉल्टी और सीधी लें जोए है कम्प्लेट कर ली है यह हमारे दो डिजान जोए डल गए है जैसे हमने 6 वार और डिजान जोए डारने है एक दो 3 4 5 6 7 और एक आठ यह हमने दो डाल ली है अब 6 और हमने ऐसी डारने अपर यह हमारी 8 अप्रेबर बने के त्यार हो गया है एक दो तीं चार पांट छे शाथ और एक आठ गशर पाने के त्यार हो गया है अब इसके आगे हमने के सीधी सीधी एन फोर लाइन जो पॉर लाइन बनानी है यह टू लाइन मेंने बना के रख्य हुई है इसके एलापा मैंने फॉर लाइन और बनाने है इसारी लाइन ऐसे कंप्लेट करने है और फिर एक उल्टी लाइन ऐसे मैंने इसके बनाने है यही आपको बना के पिर आका जो आई यह ऐसा आजैए आजएगा यहाँ यहां इंड ह्याय यही न से आपको प्री गोलता आप कर लाना न मेंने एसारी हुआ जड़ो σας लेता है यह ग creo अंची कंप्लेट हो जोए हैं धूलता हरुड गई जो न था जो तर भीन ऐदर आए जाएंगे और भीच में एक फंद रहाए जाएगा वह आप जाहिए इस साइड लेलो जाहिए जाए इस साइड लेलो अब हम यह फिफ्टी बान फंदे जो हैं कि बनाएंगे हमारे इस आड़ी आएगी तो हमने पहले जैसे दो फंदे ऐसे दो फंदों का एक पंदा बना लेना है फिर हमने ये धागा उपर किया और फिर हमने इस सारे पंदे आगे के ऐसे अल्टी साइड बनाने है हमारे फिटी साइड यह बना लिए और इक पंदा हमने इन एका भटा बनाने अब यह घंदे है आवाले फंदे के ओपर बनाने Sul प्वेग अभी सलाई और ये फंदे जो हमने ये भी ओल्टी साइड़ी सारी यान तर से उपर की तरफ बनानी है इस साइड से भी और इस साइड से वी ऐसे ओल्टी लाइन बनानी है है हमने 50 lle करें है कि हमां आपको अभी North यह तीन लाइने कंप्लेट करके बताती हूं पहले यह एक लाइन हमारी जो ओके ही है और यह दूसरी लाइन चलिए फिर इसके बाद फिर मैं राइट साइड में रॉंग जो लाइन बनानी है वह बना के दिखाती हूं अब थीन लाइन जो होहें सीदी साइड हमें ल्टी बना दी और थीन लाइन हमनेš zij लोन परति साइड में थीby बना लें ईफिर छुदर कि तरफ अने यह पिर फंड़ जो हमने एक फंदद गटाना है, तो मुने यह दो फंदों का एक पंद गटी के हैं , यह हमारे दो फंद जो टहते हैं पीहला फंद पास्ट्रलाइन में गटाया था दूसरा फंद आप Republic को प्रम ये जो अन हम सृप आपर करिए फरसे मुकं पिर्टी का चाहिए इस पीसमेरर सब्सक्राइब भी सब्सक्राइम भी सब्सक्राइब को टिन यह फिकली बनाने उपर की तरआ का स्षाओं को बनाके दिखाते हूं दूसी चैनल अब के अब्र 10 ष्ट क्यूं नीचे और फिर उपर 100 आप और 10 व्लाइन यह सी आब श्तिति आपे़नला यो हां पूरी 20 ओनियों दोने तरव 9osure सइसिड 20 करने तर 10 एस इस ताइड तो हमारे दो पंदे जोंस साइड से मैंने घटाएं और 6 लाइन के बाद फिर मैंने 1 पंद जो फिर से घटाएं तो यह दो फंदे एक साथ लिए और ये घटाएं तीस से धाग वबाद फिर से मैंने ऐसी सारी लाइन पोल्टी दना नहीं, फिर से ऐसी मैंने और लाइन ने बना नहीं यह हमारी सीदी की तरफ जो है, टैन लाइन जो है, कम्प्लेट होगे और उल्टी की तरफ भी हमारी नाइन लाइन होई है तो टैन लाइन में आपको बनाना दिखाती हूं कि कैसे बनाने हैं यह से कर लिए पोर्ड उधर जो हमारा यह बीच बला है इसमें हमने यह फंदेजों है, इधर से हमने फंदेजों बन करने हैं फिर आगे की लाइन वैसे ही हमने ओर्टी बना लेने हैं यह हमने दो फंदेग साथ ले लिए, यह दो का एक बना दिया फिर यह इसी में डालके दो का एक बना दिया यह दो फंदे भटके हमारे फिर इसमें डालके एक फंदा गटा दिया तीन फंदे ग्यारा और यह 12 फंद जो मैंने बन कर दिये आगे की लाइन जो मैंने इसारिय से ही वर्टी बना देनी है कि यह हमारी अब जो लाइन कंप्लेट होगे हमें इतर दाग जो आब काट दिया है यह फंदे में अब दूसरे सलाई में डाल लेती हूं फिर हमने यह वाले फंदे बनाने हैं यह मारा यह से यह इस तरफ जो हमारा आब अब उठाएगा और इस तरफ हमारी एडी आएगे ऐसे ही बनाना है जिसमें हम अलग से दागज होए दगाएंगे जैसे इतर हमें यह तीन लेने बनाई सीधी के तरफ तीन लेन विनाई और उटी के तरफ भी तीन लेन के बाद मैंने इक फंदे इतर प्टाया है चौथी लेन में और फिर आगे छे लेने कंप्लेट होने के बाद फिर मैंने साथ मी लेन में इधर फंदा गठा दिया तीन फंदे गठा ही में इस तरफ वैसे इधर मैंने यह हमारी एक लाइन वी दूसरी ब्रुटी साइड में बना ड़ी है फिर सीधी में तीन लेन कंप्लेट होजेंगी और फिर उसके बाद में दूसरा फंदा में और फिर मारे ऐसे से 9 लाइन कंप्लेट हो जाएंगी और 10 लाइन में आपको उपर बनाना दिखाऊंगी इन आपको उपर तक बना के दिखाऊंगी हमने इदर अंगुठी की साइड जो मैंने इदर तौरले फंदे जो मैंने बंद करने हुए वान टू थ्री फोर फाइब सेवन एट नाइन ट्वेल इसे बंद कर देने हैं यह दो फंदे ले लिए यह फंदा इसी में डा रुके वान कर दो बंद कर दो कि दो सेवन एटना हैं एटनी हो वान कर दो एंद कुछ अटना हैं जी मारा लाश्ट का बंद जो में ऐसी बंद करें है इस दोनों साइड जो है इसे दोनों साइड से कठी कर लेनी है पिर हमने यह जो फंद है यह मनें इस जो बंद करने हैं इसमें हम अलग से दाका जोए लगाएंगे एक फंद इसमें से लेना और एक फंद इसमें से और यह फंद फिर इसी में से इसी में डाल दिये फिर एक फंदा इस मेंसे और जिसमें मैंने फंदा डाला है उस मेंसे दो फंदे ले लिए ये तीनु पंदो मेंसे नुकाँ दिया पिर एक पंदार इस मेंसे और दू पंदे मीची वाले मेंसे लेले ये सिर ये पंदे फिर में इसी में डाल दिया हुँ हमेरे इसे बंद हर जारा ने इसे बंद करोंके गर ऐसे बंद करके बता के यह हमारे बंदे जोब बंदोने वाद है मुआ दोचेएएएएए इन लास का बनुचन है मुआने बंदो इस में बंदोची इन का लाच वाद कि यह हमारी सोप्स जो बनके त्यार होगे आप इसको हम इधर यह से बूटी साइड से सुई से सिल देंगे यह पीची से भी हमने यह सुई से सिल देंगे यह मैं आपको सिलके बताती हूं यह मैंने इस दर दागे में सुई लगाई हुए और फिर इसको ऐसी कर लें दोनों साइड से यह से यह दूनों आपस में अच्छी तरह मिला हुए यह मारा विसलके जो है त्यार होगे है इसको हम सीधा करके ऐसे देख सकते हैं आप मैं आप मैं यह जैसे आके सिलाओ आमना है सुईसिक जैसे यह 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 अज़ाए करके ऐसे उठा करके यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक स्वीशेश लेड़ेना है फिर आपके जो ऐसी सोक्स बनके त्यार हो जाएगे आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगे तुर लाइक को शेयर करना धन्यवाद